बनारस की कोट में आज बार काउंसिल के तरफ से हरदाल का अवाहन किया गया है महत्पुर्ण सवाल यह है कि जिन दो मामलों में आज सुनवाई है हो पाएगी नहीं हो पाएगी महिलाओं ने आज जो याचिका लगाई है उस मामले में महिलाओं के वकील हमारे संग मौझूद है सर संशे की सुधिर जी जरा मुझे स्पश्टा बताईए हो पाएगी सुनवाई नहीं हो पाएगी कुछ बड़ी असपश्टा है अगर बार काउंसिल से हम लोग परमिसन मिल जाता है बार से और गुणों पश्ट तियार होगे तो सुनवाई होगी आपके साथी हैं मदन मोहन यादो जी हिंदू पक्ष के एक वकील वो भी है उन्होंने विशेश अनुमती आज के लिए बार काउंसिल से मांगी है चर्चा हुई है आप लोग के बीच कोई आप क्या चाहरे हैं आप जाएंगे अभी कोर्ट आप क्योंकि जा रहे हैं तो क्या बातचीत करेंगे कुछ लिखित लेटर देंगे बार काउंसिल को कोई फोन पर बात करेंगे कोई विचार आपका है मैं बार काउंसिल से पर्मिशन के लिए प्रातना पद दूँगा बार काउंसिल अगर हमको पर्मिशन कर देती है अब विपक्षी तयार हो जाते हैं तो सुनवाई होगी है सुनवाई होगी मुझे बताइए सब मुस्लिम पक्षकार हैं वो तो मौखिक तोर पर फोन पर बातसीत पर कह रहे हैं कि वह चुक नहीं है उनसे या किसी और से कोई चर्चा स्विशन में हुई आपकी मेरे विपक्षी से भी कोई चर्चा नहीं है और मौखिक कहांगे तो मौखिक रिखित बंतर होता है अज ये सुनवाई होना कितना जरूरी है जो लगतार पक्रिया है दो दिन का समय के बाद फिर एक दूसरी सुनवाई है जो कोड में रिपोर्ट जाएगी कमिशन की आज ये सुनवाई होना कितना जरूरी है चीजों को सही हो बहुत महत्वपुन सुनवाई है, सुनवाई होना चाहिए, जिसे सब की नियाहें भी लगी है, महत्वपुन कारे भी है, और इससे कमिशनी कारवाई थुछा सा रुका हुआ, पुरा हो जाएगा। आप क्या मान रहे हैं, सर्जोगा कल हटाया गया है, मिश्रा जी को, अजै मिश्रा जी को उसको लेके, क्योंकि आप पहले दिन से इस मामले में जुड़े हुए, क्या कारण लग रहा है, यह विक्वक्तिकत विशाल सिंग और अजै मिश्रा के बीच का मामला है, कोई और आज होगा, नहीं होगा, क्लियर कर दीजेगा, देखे, मने बता दिया, हरताल है, हरताल होने पर दोनों पक्षी उपस्ति बार की समर्थन के बाद ही सुनवाई होती है, तो यह महतुपूर्ण हो जाता है, मुझे लगता है, बार इस मामले में आपका फोन पर कोई बात हु अगी कि संगा जाज़ दूबे, IP 뉴스, मनारस